तो हमारी इस weekend की online classes में हम आपके साथ discuss करने जा रहे हैं Excel, VBA, Micro, Power, Programming की Excel functions creations, right, functions, देखिए, जो हम लोग Excel में formula परते हैं, वही VBA चाहिए Excel में function कहलाता है, तो please confuse मत होईएगा formula और function को लेके, functions, एक सबसे पहला सवाल उठता है, कि सर, आप VBA में function करना सिखा रहे हो, और हमारे Excel की already inviild इतने सारे functions है, तो क्या ज़रूरत है, तो basically function में सिखाता हूँ कि कुछ ऐसी function जो इसमें ना हो, या ऐसी function या फिर इस function को modify करना, या फिर customize करना, right, तो function इसलिए हम इसको करा रहे हैं, तो function से पहले आपको declare करना होगा कि आप क्या function करना चाहते हो, क्योंकि जब तक इस चीज को नहीं देखोगे तब तक आप पसर मुस्किल हो जाता है, तो आप चलिए हम छोटे-चोटे functions पे आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले हम function की पहले category mathematical calculation को लेते हैं, तो mathematical calculations में क्या चाहिए तो याद होगा मैं जब मैंने आपको Excel की formula परहाया था, तो mathematical calculation कराया था, चलिए उसी mathematical calculation को करते हैं, तो mathematical calculation में पहला माल लिजिए कि मेरे पास quarter growth निकालना है, quarter one and quarter two है, तो मुझे इसकी growth निकालनी है, right, growth, अब growth में क्या है, तो normally जब growth हमने निकाला, उसी growth को हम VVA के through करना चाहते हैं, तो growth का फिल मैं एकमेट में चलता हूँ function VVA में, और हमेशा function modules में बनता है, इसका ध्यान रखेगा, तो यहाँ पर अपने लिका function, यहाँ पर function के name, और हमेन पर यहाँ पर टोर बासे पर अपने वासे टिश्या, क्वार एकमेट रोहा इस्कार जे इस्क्राट का अपने अभाटर ग्दो अध्या च्पक्र टोर धिसंग अग्त गंगनेक लिए धंग़ी ए Anda इस्क्राट निया, अदेखी एक्या हुआ कि अदेखी बातामच का कि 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 अदेखी आप पर है एंडाओ कि अदेखी आपक। आपका आवाज नहीं आ रही हो सॉरी आवारी से आवाज हां रही हां मैं बोल ला था कि यहां पे हम ने फंक्शन लिख लिखिया फंक्शन यह फंक्शन का नाम कि अपने इसाब से कोई भी दग सकते हो बस वही फंक्शन जैसे की इन्विल्ड फंक्शन पहले से बनावागे से वी लुक अप ऐसे नाम में तुरी सी कन्फियूजन हो सकता है वी वे को दूसरा जो है आप फंक्शन में ए फंक्शन का नाम रिफाइन करते हैं तो आप जो है अल्फा नुमेरिक जो भी मैक्रो का नाम लिखने में जो भी आप अपना ए डालते हैं ना उसको आप नौ डाले ठीक है और यह inputs होता है जैसे कि आप इस का formula लगाते हैं या वी look up इस को इसको यह formula एक सण नौर्मली लगाते हैं तो जैसे की इन्पुट होता है ना इस लॉजिकल test, value true, value false, ऐसे inputs हैं तो ऐसे इंपूट्स दिक्लिर करना हो तो तो यहां पर आप जो दिने की हमने जो हेडिंग डालक है वही हेडिंग हमारा यहां पर वेवल नेमो यहां पर आप कुछ भी लिख सकते हो अपने साथ तो यह पहला पार्ट का है फंक्षन का डिक्लिरेशन तो फंक्षन का डिक्लिरेशन समझना आगिया आप लोग को किसी ओको डाउट जसपाल जी सर इसको यहां पर यहां पर सेपरेटर काम करता है सर जैसे हम लोग के जो इन्वेल फंक्षन होते हैं फार्मूले उसमें जैसे हम लोग टाइप करना सुरू करते हैं तो वह हम लोग को दिखाने लगता है कि आप यहां पर यह वैल्यों डालियें फार्मला प्रॉइंगा इसमें आपनी आता है इसको बोलते हुआ तो जिया पर दिखेगा लेकिन नहीं आएगा मेरी बात कम्प्लीट पर दिखेगे सर्व या लेकिन अगरा function एसेक्स पर click कर देते हैं, तो यहां पर आपने नाम दिया हुआ है तो नाम यहां पर आपको show करेंगे समझें? Okay और यहां पर इसको कॉमा और आपका यहां पर हम रहे हैं आप बात करते है, डिकलेशन की बात होगी, अब बात करते हैं, calculation कालकुलेशन कहा करें तो यहां पर दिम आर एजे हमने कर दिया डबल है आर इक्वल टू हमने बोला की क्यू टू माइनस क्यू वान जिवाइद बाइ क्यू वान और यहां भी हम गोर्ड मास्स मेफ़र्ड को फॉलो करेंगे क्यों करें और हमने ऑड़ इक्वल टू किया फॉर मेट आर कॉमा जिरो पॉयन्ट सब्सक्राइब करेंड सब्सक्राइब ते होगी हमारी कैलकुलेशन लेकि इतने से हमारी ईजल्ट नहीं आएगा क्योंकि रिजाल्ट हमने अभी आउट नहीं किया है बाहर रिजल्ट को बाहर करने के लिए हम लिखेंगे जी आर इकवल टू जो फॉर्मले के नेम है जो फाइनल रिजल्ट जिस वेरेवल पे पे श्टूर हो रहा है उस फॉरेवल को आपके फॉर्मले नेम पे असाइन कर दिजिए अब बाहर देखिए काल्कुलेशन बन की आउट कर देखिए रहा है मतलब कि कहीं पे कुछ प्रॉल्म हुआ है और एजिट गवल टू आर एजिट वेरेंट कर दूँ अब बताईए कि ऐसी प्रॉलम क्यों थी रजिकान जी आप बताईए इससे पहले एरर आ रहा था जब हमने यहां पे वेरियेंट के जवाब पे डबल ले रखा था हम लोगों को परसंटेज दिखाना है सर एक नर्ट रजिकान जी से बात कराओ प्ली रजिकान जी पूले फिर आपसे भी बात करेंगे वन बात करेंगे जो परसंटेज होता है वो डेसिमल में होता है तो इसलिए को डबल में ना करके वैरियेंट में किया है नहीं गलत आपने है हमें double लेना इसलिए था क्योंकि हमें हमारे रिज़न percentage में था। हम्बाइक समझे और percentage dational में होता है।then we need to double bubble रांने से error 官僱 Wooooas, क्योंकि यूआम वनोंको ने में छीनab closer the flame दो दूभक Communist आज दिक्ल दूवेल के डेक्स्ट के लाइक्स्ट के लेख्ल क्यों करने के लिए उसके एक्वल है जो कि रिटार्न करता है रिजल्ट एजिट टेक्स्ट अपट यहां और तो डबल था और बोलता है कि हम नंबर्स लेंगे हम देरें इसको टेक्स्ट तो आप लेने से मना कर रहा है है समझे अब हमने अभी हाँ तरह देंगे भी दिक्कत होगा तो इक स्टोर इस दिक्कत होगी तो हमने वेरियंट किया कि यहां पर आर बन गया डवल और यहां पर बन गया टेक्स्ट समझे यस अब लिए आप क्या बोलें जो आएगी वो तर्टो फार्मेट रहेंगा वोट होगा बैग्राउंड में जो 25 परसेंट लिखा है जी हां जी हां अच्छा तो फिर हम जैसे दो परसेंटेज को आपस में जोड़ेंगा तो यह आड नहीं हो पाएगा सर क्यों नहीं होगा होगा क्योंकि जैसे मैथेमेरिकल कल्कुलेशन होगा ना ऐसे वो अपने आपको कन सब्सक्राइब नहीं करेगी समझ गया है चलिए दूसरा एक्जामपल यह पहला एक्जामपल था दूसरा एक्जामपल हम बात करते हैं हमें MRP निकालना है और हमारा कॉस्ट जो है वो 50 रुपीज है साहल आपको याद होगा कि MRP निकालने के लिए हमने फॉर्मूला काल्कुलेशनल पार्ट में काफी लंबी और लंबी कैल्कुलेशन को किया तो अब चलिए इसको हम बीवे के रूद थू कैल्कुलेट करते है तो इसके लिए हम अपना फंक्शन यहाँ पर फंक्शन MRP cost as a long अब यहाँ पर करते हम अब डिम आर एज़ डबल को कि डेसमन्स होने के चांसे हैं तो आर इक्वल टू cost multiply by 5% फाइव परसेंट फाइव परसेंट यहाँ 0.05 देना पड़े परसेंट का सेंबल सेप्ट नहीं करता है plus cost और इसको फाइब क्या हुआ कि पहली जो मैनुफेक्ट्रर जो है वो अपने cost का hello जी तो पहला मैनुफेक्ट्रर ने क्या किया यह अपनी cost का 5% निगाला अपनी cost में add करके distributor को दे दिया आप यहां पर आपको आर पर इंस्टॉल है अब यहां पर लिखा आर इक्वल टू आर का 0.10 प्लस आर और यहां पर हम इसको प्लस कर देता है यह हमारा distributor ने अपने खरीद पे 10% add किया और wholesaler को दे दिया होल से लर्ड ने क्या किया कि आर इक्वल टू आर का 0.15% add किया अपने खरीद पे और यह रिटेलर को दे दिया और रिटेलर में 20% add करके तो यह हमारी कैलकुलेशन बहुत बात में हम एम आर पी इकवल टू आग एनी डावट था इसमें इसमें सर्य जो कैलकुलेशन आपने रिटीशन लगाई फिर आर चार चंडिशन लगाई आपने तो यह लाइन बाइस चलेगा ना यह अब एस चलेगा और जो लास्ट वाला होगा वो हमें लेगा जो लाशन ने बोला प्रवालिंग लाइन बाइन चलता है ठीक है ठीक है और किसी को डाउट है चलिए इसको अपलाई करते हैं और यहां पर हम करते हैं MRP और MRP में कॉस्ट हमारा या अब आप लोग सोचेंगे कि सर इसमें जो हमने परसेंटेज दिया है यह भी मैं अपने हिसाब से यूजर को द कॉमा करके सारे परसेंटेज को डालने परेंगे ठीक है और उसको फिर यहां पर कॉल करना पड़ा है जैसे हमने कॉस्ट को कॉल किया है और यह आप कर सकते हैं जैसा मुझे उमीद है अब तीसरा एक्जामपल हम देखते हैं तीसरा एक्जामपल हमारे पास क्या है मेरे पास है प्रिंस्पल जो की 50,000 है रेट है हमारा 10 परसेंट टाइम है हमारा 6 यह तो हमें इमाउंट कल्कुएट करना है तो इसके लिए और लेडी हमारे पास एक्सल में इंबिल्ड फॉमला जो है ओ भी है future value का formula है हम इसके यूज कर सकते हैं लेकि इसके calculation में sometimes क्या होता है कि हमें trust नहीं होता है क्योंकि जो calculation US based पर है तो कभी कभी दिक्कत हो जाती है कि trust नहीं होता है तो हम मेनू लगना चाहते है जो हमारा mathematical formula है कि पी multiply by 1 plus r divided by n power of p multiply yn जो normally है जो जिक्र हम आपको mathematical calculation बाली formula में किया था तो उसी चीज को हम यहां पर follow करेंगे चलीए तो में पास इंपुट कितना है, प्रिंसिपल पी है, रेट आर है और टी टाइन है, तो हमने यहाँ पी दिया फंक्शन, एमाउंट, पी एजे लॉंग, आर एजे डाबल, और टी एजे इंटीजर, ठीक है, हम डिकलेशन हमारा हो गया, डिकलेशन के बाद हम बात करते है, कल्कुलेशन का, कि दिम, एजे, एमाउंट के लिए करते है, तो एजे, डाबल, यहाँ पे, अभी यहाँ पे आप इक और लिकल करते हैं, कि यहाँ लिखते हैं, कि ए एक्वल टू, पी मल्टिप्लाइबाई बाई, वन प्लॉस आर, दिवाइड वाई, एन मतलब बार, ठीक है, इसको हम ब्राइक करते हैं, पावर आफ, टी मल्टिप्लाइबाई बार, इसको ब्राइक करते हैं, ठीक है, और बोर्ड मास्क को यूज करते हुए, हमने इसको भी ले लिया, समझ गया, किसी को डाउट, बिरुशेंज जी को डाउट है आपको, अब यहाँ पर लगाता हूँ, इक्वल एमाउंट, प्रिप्टी तॉजन, टेन परसेंट और यहाँ पर शिक्स, यहाँ पर रहा है, इसको डवल करना और यही पर दखें, को डेक्स कान्वान डियुशन सब्सक्राइखाता है, है तो हम चाहते हैं कि final result हमारा हड़ जाए हम format इस्तिमाल कर सकते हैं उसमें दिखकत है कि text में convert जाता है तो हम हम जो है function का return type की amount है यह वी एक तरह का variable ही है तो हम इसी का return type जो है as a long कर देते हैं ठीक है अब क्या होगा अब जो मेरा amount है वो amount हमारा convert हो जाएगा क्लियर है सर इसमें round up function नहीं लगा सकते हैं क्यों जो में आप सिंग्ल और अपैश्चन होगा राउंड सपोर्ट नहीं करेगा फिर अप्लिकेशन का लेना पर अब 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 यह इन लगा देंगे अब इसमें अगला चप्तर मैंने आपको मैंथेमेंटिकल के तीन इंगांप्र पता हैं अगे आपको साथ एक्जामपल खुद बना दें है ठिक है अब हम बात करते हैं जूसरे टॉपिक जो की हमारा ऍंटर का कैलक्विलेशन अम मैंत्रमेटिकल के नमबर कलक्विलेशन से चलते हैं आपको याद अपके साथ सब्सक्राइब शालिए खाऊ यहाइब स्कीशन के कलक्योशन पताई ता 10 फॉर अब जैसे कि मेरे पास start date है जैसे कि मैं बात करता हूं कि अगस्त की एक अगस्त से लेके 31 अगस्त के बीच में कितने number of अब कैसे होगा अब यहां पर इसका हम यूज करते हैं पंक्ष्ण अब यहां पर इसका हम यूज करते हैं और यहां पर होगा as t start date as a date और फिर en as a date और d as a strain समझ माया हमने क्यों ऐसा किया तीन inputs क्योंकि हमारे इसमें तीन inputs है डेटा में पहला दो देट से और एक हमाना string है तो हमने यहीं पर किया कि यहां पर दो date और एक string और फिर यहां पर करते हैं dim r as a log integer होगा इंटीजर और फिर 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 दाओं यहां पर कि 4 i equal to st2en और फिर if condition लगा है कि if d equal to format format में यहां पर आई देते हैं format i comma d d equal to d then i equal to r equal to r plus 1 और यहां पर and if next i and the last हमने बोला कि date underscore 1 equal to r अब बताईए आप लोग इसको समझेए क्या दिक्कत आपको कहां पर और कैसे दिक्षा प्रजनिकान जी जस्पाल जी समझना आ रहा है आपको समझ में नहीं आ रहा है समझ कर रहा हूं जस्पाल जी आपको आ रहा है समझ में हैं या आरा जी जस्पाल जी आपको आपको आरा है क्या आज सर्मे मोबाइल से करक्या ज्वाइप तीन देवर जोइनिंग आपकी आ रही है जिस्पाल सिंग जिस्पाल और एक और जिस्पाल नहीं पहले जोइन किया था वो कुछ कड़कर होगी फिर कंपूटर पे किया वो भी होगी फिर द्वारा मुवाइल पूर आगया जो इसमें आई की वेल्व हमारा जब डेट में यह जाएगा पहले आप समझेए कि आपका डेट क्या है तो डेट यहां पर डेट है लेकिन एक्सल में डेट अजिन नंबर होता है ना तो यह हमारे पास वह कितना बग चलेगा हमने को डिफरेंस नहीं निकाला हमने सिंपल बो पास देट से एंडेट चलेगा रैट नमबर है तर्फ एक्वड टो टुु टु दु ना करीका हमने और दीट को पहले अगे अधर देट ना अगयोड इक्वल टु टू ना की सटादेश पर टूरे ना अगर इस जटेश वाजह पालोड ए पर ना पास फौर्ट यह दिखा कहां पर पर फिपार हैं तो यहां पर हमने क्या बोला कि अगर दे मैश करता है हमने बोला सवाज करने लिए हर एक इक दिन पर आ रहा है देख रहा है उसको कनवार्ट करता दे में और चेक करता है अगर दे सटर्डे है तो आर पे एक काउंट स्टोर करेगा उतनी ही उतना उसका सटर्डे हो अब यह मैंने कहां से इंस्पार हुआ बता हूं सर इंदर से निकाल के बाहर रख रहा है इसकी काउंट के लिए एक टोकन देता है उसको आर्थ नमर का टोकन देता है एक टोकन होता है कि एक बार में आर्थ इत उठाया है तो इसको पैसा में तो से मिथवड हुआ कि हमने बोला इसमें कि भाई एक अप्तिस दिन तक आपको चेक करना है और जितना बार उसको सटर्डे मिलेगा आर्थ एक टोकन देदेगा पर आर्पे जितना टोकन जमा होगा वही हमारा विजर आप संबना आया सर इसमें हमने डी को को सैटरडे दिया तो नहीं कैसे समझेगा हम फॉर्मा लगा तो इसमें देंगे ठीक है और को डाउट किसी को तो यहां देखिये लगाता हूं मैं कि मैं लगाया यहां पर देट अंडर्स्कोर ओवन अमने स्टार्ट डेट कॉमा एंड डेट कॉमा सटर्डे तो जो बी-3 की वैलू है और स्ट के स्टोर हो गई एन पर और दी थरी की वैलू इस्टोर हो गई दी के लगा और रिजल्ट हमारे पास फोर आगया अब मैं एक बार मैनुल मैस कर लेता हूं कि रिजल्ट सही आ गलब कलेंडर से तो सट्र हमारा चार ही पड़ा है मेरा रिजल्ट सही बता रहा है ठीक है कि क्लियर है आगे बढ़े आगली एक्जाम्पल में चलिए आगे बढ़ते हैं आगला एक्जाम्पल भी हमारा डेट से ही रिलेटेड है दूसरा नमबर यह मारा पहरा कॉश्चन था और दूसरा एक्जाम्पल हमारे पास है कि मेरे पास किसी महीने का एक देट है जैसे कि मैं यहाँ और मुझे यहाँ पे सेकेंड सटर्डे हमारा ओफ होता है और ठीक है तो चलिए इसी में तर्ड को पूरा करते हैं तो ब्रॉलम है कि मेरे पास यहाँ पे स्टार्डेट और यहाँ के स्टार्डेट है अंडेट हमें अपनी हिसाब से कल्कुलेट कर मैं तो पहले तो डिकलेशन करते हैं फंक्शन का इस फंक्शन देट अन्रेस्कोड टू दूसरा फॉर्मूला है अब यहाँ पे हमने दे दिया स्ट अजर देट कमा एन्द अंड कोनसा एन अजर बाइट कर लिजि ज़िक ज़ना नहीं होगा तो बाइट कमस अब सिर्ट छूटा होता है अंड कमा देट च्ट्रिंग तरहरे हमाना इंपुट्स हो गया है ne बतब की फार्मुला जो हम लगाएंगे तो देखिए एसे लगाएंगेगए तो दे ट टू एक सेप्टेम्बर जो है यह स्टॉर हो गया कि इस पे हमारा स्टी पे है और ती अब इसमें हमने क्या किया हमने दिया कि 4 आइप्लिकेशन डाट वर्कशीट फंक्शन डाट इओ मन्त और उसमें देदिया मैंने स्मझ माया क्या मैंने तो कि हमारे एकसल में एकसल का फॉर्मूला है इक ओमन्त जो कि हर महिले की सब्सक्राइब करेंगे तो देखिए एकस्प्रेशन नहीं आया जैसे के लेन का फॉर्मूला सब्सक्राइब करता है जो फॉर्मूला डारेक्ट सब्सक्राइब करता है उसको हमें अप्लिकेशन से कॉल करना पड़ता है कि अप्लिकेशन.worksheetfunction.eo month और इसने निकाल दिया इस महीने का मतलब की नंबर का end date अभी यहां प्या सेम होगा कि एस कि फॉर्मेट i,ddd equal to d tan r equal to r plus 1 यहाद आर देना प्रेगा dim r as long या इंटिज़ यह भी कह दीज़ or if you blir the ant f big it or a call is that if n equal to 2 n memory r equal to to n then I wouldn't date underscore 2 equal to i or exit wayction अब देखिए यहां तो आप समझने आ गया आपको कि काउंटर है क्योंकि इससे पहले वाले एक्जामपल था अब यहां भी क्या किया कि मैंने चेक बुला कि चेक करने के लिए कि आर पे दो वैलू तो स्टोर नहीं हो गया अगर सकिन स्टोर हो गया अगर दो है तो क्या करें कि जो आई है उन्हीं आपका डेट है उस डेट को फॉर्मूला का रिजल्ट दो और फंक्शन को प्लोज करो आगे चेक करने की जरूर नहीं है क्या कि माहा लिजिए न कि आपको वैक वहाँ खोजने कर बोला कि आप में आपके आपके वास्यावास दस घर हैं हर कमरे में भुल जाओ और ब्ल चेक करें ईब बहुं लेकिया अब बात यह एक है आपको बॉल दुड़ना है पहला कमरे चेक किया ब्ल नहीं दूभिना जरूरत है नहीं कि मुझे मिल चुका है तो जैसे उसको रिजल्ट मिलेगा बाकी लूप चलाने की जरूरती नहीं है यहीं पर फॉंक्शन को खतुर कर देखिए आया समझ में बिश्वुशेन जी और अस्पाल जी हलो यहां पर रिजल्ट देखिए लकिर अजिए डेट फॉंक्शन में आया अजिए डेट चाहिए तो यहीं पर आप कर दो format underscore comma जिस फॉम्में तरही है जीडी इक्वाल mm उस्पाल में लेकिन टेक्स्ट में आए गए जीडी आए हो गया सर अले सर बोलिये तो समझ में आया नहीं आया अभी सर समझ रहा हूं सर समझ रहा हूं सर अभी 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 इसको अभी वह अभी अभी कि जितना उसको काउंट मिलेगा तो इतना उसका रिजलित हो समंद्गे है जैसे आप आपको मैंने बोला कि आप जाओ पार्किंग में गारिया गारिया काउंट करो तो गारी को काउंट करके कहीं ने के स्टोट रखो के ना आप कि यह बस 12345 कर तो गया बुल जाओ तो दिक्त दो जाएगी तो यह काउंटर है मज़ गया है यह जी आगे बने आगे बने सर यह सर अब इसी में माली जी कि मुझे लास्ट सटर्डे शाहिए इसमें क्या चाहिए हमें लास्ट अब हमें पता भी नहीं कि लास्ट टीसरा चौता है इसलिए हम इसे तो चल जाए जाया जा जाता है पांच डाल देंगे तो लास्ट सटर्डे अ ठीक है न बट मुझे इसमें सटर्डे एक कितना होगा तो हम क्या करेंगे जो फॉर्मॉला हम ने बनाया रहना इसी फॉर्मॉले में थुरा सा मॉड्डिपकेशन हम करगे है इसमें हमें कुछ नहीं करना है यहां जो हमने दिया हुआ है इसको अटाना है और इसको रखना एक्स और कुछ नहीं करना है कि मजगा है यहां पर लगेगा फर्मूला अच्छा डेट थी और एक नाम के दो फार्मूला नहीं होगा एक नाम के दो फार्मूला नहीं होगा यहां लगेगा अगैश्थााै जजय्कर टात करसों करना है यहां एक व्थी अग्मैनल देर कर्वादी हो लीं। आफेटाैय कर द मेंट 1987 CC एक क्य आफेटाै कर और laquelle एक दो पार स्चाल सेखेंए और हैं। सिगे अलो सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर देखिए बात यह है कि कोई भी वैलू जो लास्ट में स्टोर होता है अजिसे मानले जिरे एक कंसेप्ट निये लिया हो कि R इक्वल टू मैने 10 है पिर R क्वल टू 20 कर दिया आरेतो मैने और थटी कर दिया तो आर गरमान क्या होगा 10 होगा 20 होगा 30 होगा 30 होह ना तो यही पर सेव कि अभ यहां पर R देनेगा तो जो है ना आरेतों चेक करेगा विन ऑकिली इक्वल-टू-ड तो पहले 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 सट्रेटे को डालेगा पिर तीसी सट्रेटे डालेगा तो आपका फंक्शन होने तक जो बैलू स्टेवल होगी वहीं रिजल्ट होगा कि यह ज़र कि आया समझ में आब कि पहले हो चेक करेगा पहले सट्रेटे को मैच वा तो इसने पहले सट्रेटे का डेट इस पे डालेगा फिर चेक करेगा दूसरा सट्रेटे मैच वा दूसरे सट्रेटे के डेट डालेगा तीसे सट्रेटे के डेट डालेगा तीसे सट्रेटे के डेट डालेगा समझ गए सर समझ गए चलिए आप समझदार होगे मिना मदाम खाय सर आप है ने सर आप हमारे लिए मदाम है अब इस पे आगे चलते है अगला एक्जाम तो हमने आपको mathematical calculation समझा दिया हमने आपको date की calculation जा दिया अब हम बात कर रहे हैं कस्टमाइजेशन मतलग जो already VVA का formula है उसको लेकि हम कैसे कस्टमाइज करें सुझ जाए तो माल लिजिए कि मिरे पास यहां पे name है और इनके sales जाएदा ही होगे ताम में रखाँ अम यहां पे हमने अब जैसे कि मैंने यहां पूजा लिखा तो आंजाम यहां यहां फे लूक अप देटें और इसको select करते हैं अब पूरा उठाने हैं अब कॉमा तू कॉमा जी रहे हैं तो 78 मतब कि पहला तैकि में यहां यहां पूजा और मैंने यहां यहां पे दूसरा है मुझे पूजा की डूसरी वैलू चाहिए यहां जो कि भी लुक आप से नॉमल नहीं हो सकता है अरे लगाने पर भी होता है तकी अरे सब्सक्राइब है तो क्या करेंगे इसके लिए इसके लिए फंक्शन ना है वी लुक प्रिस्टिंग वरी बात कर रहे हो आप कर रहे हो आप कर रहे हो आप कर रहे हो आप देटा के अंदर चैन्निंग करने पड़ेंगे आम डेटा चैन्ग नहीं करना चाहते हैं तो यहां के जी आजिए वरियान को की पूजा जो रहे कुछ भी हो सकता है कॉमा की आजिए इंटीज़ कॉलम नंबर पॉमा एंट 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 अजिए अगें इंटीज़ अब इसमें हम दी लुक अप नहीं लगाएंगे दी लुक अप एभी एक तुरू नहीं हो और यहां की एक आर देना हूँ एक एक आर अजिए रेंग्स तो फॉर्मॉला इस तरह लएगा लुक आप लुक आप वान पहले पूजा को दिया हमने तो फिर हमने रेंज को सेलेक्ट किया कॉमा प्रिया मना कॉलम नंबर हुआ कॉमा फिर हमना पोजीशन की किस पोजीशन चाहिए पोजीशन अब यहां पे हम करेंगे कि बिम आर एज रहेंगे ठीक है और यहां देंगे कि फोर इस आर इन तो फिर आर दोट बैल्यू इक्वल तु वी इस के साहँ इस वी दैन काउंटर चाहिए दिम अर बिम पायच प्रियू पित काई प्रियू प्रियू इस पित्ती प्र्स वन और यहां पे अधना पित्यू आर रहें प्रियू अख़ो गा ओक रहें था आर एप्रिण दूप्र्ण। one equal to r dot offset zero comma c dot value . . . . . . . और एक्जिट नेक्स ठीक है एक क्या करेगा अगर पूजा एक्वल हो रहा है तो स्कीटी के ऊपर एक नमबर एड़ करेगा पर इस कंडिशन चेक करेगा कि स्कीटी के ऊपर एंथ नमबर एड़ है क्या वह दूसरा नमबर है अगर दूसरा नमबर है तो आपस्टेट कॉमक हो कि आपको हो सकता है कि आपके बास दूसरा कॉलम तूसरा कॉलम चॉथा कॉलम के नमबर लेंगा उस कॉलम तो यहां पर स्टोर कर देगा उसका फॉंक्शन लुकाप पर देगे फॉंक्शन के यह पर तो दूसरा पूजा क्या वाद है गुंकुल क्यों है इसमें जो एक सेंटेंस है एक फॉर इच के इन आर कि इसमें क्या हुआ कि हमने फॉर्मूला लगाया इसमें तो मुझे फॉर्मूला के हर एक सेल्ट में जाना है कि मुझे इसके अंदर में सर्ज करना है फुजा कहां कहां है कि इसमें हम कोई और लूक में लगा सकती को कि मुझे यहां पर कोई नहीं है कि कितना रेंज हो सकता है। फुरा कॉलम लेंगे तो दिक्तत है। इसलिए हमने क्या किया। हमने और इच लूक इसमें लगाया कि और इच कि इन आ, मतलब कि आर की आंदर जो भी रेंज्टेद है उसके हर एक शेल में जाओ उसकी वैलू को चेक करो, इसकी वैलू equal to B मतमत की एकव्यक्वल पुजा है, ऐसा मिलता है तो एक count इस पेस की पे count एच करदो, ताकि पता रहे कि आपने क्योछना पुजा दूल लिया है। जैसे पूजा गुनने के बाद चेक करो कि पूजा ज में जूना है जो दूसरा तो नहीं है और थीसरा तो नहीं है जो भी नंबर N पे स्टोर है जो फॉम्मूला लगाया हुगा, अगर तो जूसरा प्रूब्र नंबर N है अगर है तो क्या करो कि फॉमूला की result पे उस तो रेंज गिंग सेल की अगली जेल वैलू yuk i diya हुआ है तो तुमिघ नभर की वैलू इस टोर करो और फॉम्ला कर यहां पर को वैलू करो तो को विलूब के लिखता पूर की यहां पर यहां यहां आपके यहां यहां आप यहां आप यहां चलता है तो हमें पुजा की लास्ट वैली चाहिए तो हम जैसे हमने उपवाला मेतोड को अपना है ना इसी मेतोड को यहां यूज करेंगे कॉपी पेस्ट लुक आप तूप अब मैं काउंटर हम हटा देते हैं हमें काउंटर की जरूरत नहीं है और इसी को लेता हूं मैं और यहां भी स्कूद आए और इस सब की भी जरूरत नहीं है ठीक है तो यहां पर लुक आप लुक आप लुक आप तू हमने इसको सेलेक्ट किया और हमने अचा इसमें एक फी और भी है और यह हमने रहीं दिया इस ती एंथ रुदिया है इस एंथ पर आदिए लुक आप तू होजा हमने बेटा को सेलेक्ट किया पॉमा ववन तो लाज नमारा अठा है आप जरी ठाई कर सकते हो कि अठा है ठीक है इसमें अगला हम बात कर रहे हैं अगला कि मुझे पॉजा की जितनी भी सेल्स है इसकी 78,67, करके आजाएं समझाएं तो हमने जो यह फंक्शन लगाया है इसी फंक्शन में फुरा साफ हम एडिशन कर रहेंगे तो लुक आप टू और यहां पर लुक आप ट्री कर देते हैं स्ट्रिंग कर देते हैं और यहां पर लिखते हैं टी इकवल टी इकवल टू टी के साथ कम्माइन है कॉमा के साथ और फिर लास्ट में हम करेंगे लुक आप अब यहां पर यहां पर यहां पर तो वैलो डिप्लेस हो रही है हम यहां पर इसको कमाइन जॉइन करें ठीक है बस एह अब आता हो यहां पर बैं लुक आप कॉमा समझ गया है अब इसमें एक दिखिए कि आगे कॉमा लग जिए तो कि पहला बार तो सिट्यू ब्लैंक ही होगा ना इसमें एक बाहर का कॉमा इसमें लगा दिए तो उसको रिप्लेस करने का सबसे रचा तरीका क्या है कि राइट सिकी कॉमा राइट लेन मा गिप्ला ओने कर दिएर तो कर दिए कॉमा खट जाएगा सब्सक्राइब पूजाएगी सारी वैलू उठा रहे है हम इसके पहले वाल एक्जामपल में क्या था कि लुक अब कुपर सारी वैलू को रिप्लेस कर रहा है हुम बट यहां पर क्या है कि हम वैलू को रिप्लेस नहीं करा रहे हम वैलू को ज्वाइं प्राइब बस दोनों में यही दिफ्रेंट सरे कोशन दस्तर यह जो उपर वाला आपने की यह लास्ट वैली उठाई है उसने लुकप टू इस इकल टू के डॉट ऑफसेट सरी सी यह कहते है इसको यह लास्ट वैली कैसे उठाई सर पहले तो आप रेंज ले रहे थे आर इसल तो आर प्लस वान तो जो हमने लिया था कि टू किया या थ्री किया आप वहीं तुब सम्झा रहा हूं इसका मतला है कि आप आपने से उपर वाला एक्जामपल जो आपका था यह वाला उपर आप कि आप आप्स आ वही निफिघ्जामपल एविनी सम्झा वह लिए आप जिसे मैंने आपके बताया है था कि मैं यहां पर आप लिखा है यहां पर पहले से पहले वैलु डाला जाए इसको दस वैलु मिले तो पहला जाला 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 होगा इस पे जल्ट कुन सा होगा है यहां पर चेक किया तो दस बार मिला के मालो के बार के जो है सो बार चले ठीक है कि यह जो है ना अच्छा तो लास वाल भे ठीक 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 तो इस तरह से पांबला को आप कर्सक्रीश कर से इसमें जो लुकप 3 वाला है सर इसमें जो राइट फंक्शन यूस किया है आपने तो जैसे यह राइट फंक्शन हम लोग के उसमें जो फंक्शन होता है एक्सल में उससे हटके है सर यह ना वही है वही है तो सर इसको हमने डारेक्ट कॉल कर लिया बिना अप्लिकेशन डॉट वर्ग है हमने आपको पहली बिताय था कुछ ऐसे फंक्शन है जो कि वी वी को डारेक्ट सपोर्ट करते हैं अप्लिकेशन से उठाना पड़ता है जो डारेक्ट सपोर्ट करता है उसको डारेक्ट हम उठा लिए अब बात आती है कि हमें राइट लगाया लेल लगाया तो कैसे पता चलिए कोन सब फॉर्मुला है क्या क्या है क्या अन्हीं है तो जैसी एक्सल की इन विल्ड एसे बात राइट-लेयर वी जोका पर सिर्ट बगरा बगरा ऐसे बीए के भी इन विल्ड फॉंक्शन है कि इसे विवीए में अप्लाई होता है जिसकी राइत हो गया, लेल प्छॉंक्शन जास सिर्ड विवीए का होता है जैसे कि आप यादधो कि लिए से इल केसे यू केस तो कैसे हमें पता जाए तो इन सबों के लिए हम आपको एक आर्टिकल देते हैं अगुलाई टॉपिक पढ़ने से पहले आपको एक आर्टिकल को पढ़ना परें और सिरियसली आपको पढ़ना परें तो उसके लिए गुगल के ऊपर मैं सर्च करता हूं एक विपसाइट है जो कि मैंने पढ़ा था तेक आर्णेट के विपसाइट है एक काटेग्रीज है इस सारे फॉम में आपको एक्सेल और वीपिये दोरों मिलाके हैं जो कि वीपिये में इस्तमाल किये जाते हैं इसके डेफिनेशन हैं और जब इसके आप क्लिक करोगे तो इसके अंदर उसका पुड़ा एक्जाम्पल कोडिंग सा मिले हैं तो मैं चाहता हूँ रजणिकान जी मैं चाहता हूँ कि आप इस आठेट को एक बार पढ़ें पढ़ना चाहेंगे यह सर रजणिकान जी आप पढ़ना चाहेंगे आप पढ़ना चाहेंगे हां सर मैं बोल रहा हूं यह सर यह सर क्यानक सर आवाज के साथ सगल नहीं राता है वह बहुत कम समझ पाता हूं कि कोन किसका है में यांको मैंने चैट पे देजा है सब को यह सब आज में इसको क्लिक करके कॉपी कर ले ठीक है या फिर मैं इस फाइल में डाल के आप लोगों को मेल कर देता हूं एक बार या आप यह भीज देंगे सारे कोड यह सारे फाइल मैं आपको भीज देता हूं इस फाइल को बहुत बहुत अच्छी थीज आपको नहीं बताई एक अच्छी चीज है कि सारे फंक्स्न में क्रियेट किया एक फंक्शन तो सिर्फ इसी फाइल में से लेगा आप चाहते हैं कि सारे फाइल में वर्क करें हर एक फाइल है उसके लिए कैसे करेंगे किसी को आइडिया है हलो सिर्फ परस्टनल बनाते मर्डूल हम क्या करेंगे फाइल को किसी एक लोकेशन में यहां पर एड इन्स एक्षर एड इन्स एक्षर एड इन्स और इसको श्टोर कर देंगे तुमझे है और उसके बाद किसी भी फाइल को आप ओपन करके एक बार फॉस्ट तरह की बार हमेशा नहीं करना परेगा एड इन्स में जाएं गो में जाएं और फिर ब्राउज करें उस पर्टिकुलर एड इन्स को और ओके करें अब हो एड लेकिन एक फॉर्मुला लिस्ट में नहीं आएगा एड इसका फॉर्मुला इकपल करते ही जो लिस्ट होता है इस लिस्ट में बहुत आता है कभी आता है कभी नहीं आता है या नहीं आता है तो कि अलग वर्जन अलग वर्जन के सब्सक्राइब का अलग अलग होता है लेकिन फॉंक्शन लिस्ट के अंदर यहां आप आएंगे यूजर डिफाइन कुछ साथे फॉमुले आपको मिल लाएं ठीक है जर्ट मिल गया है उसको यूज कर सकते हैं अब बाकित आपको दोसियार हो देख लोगे तो आगे मैं अभी और प्रहा था लेकिन यहां पे एक ब्रेकर आ गया है कि आपको आर्टिकल पढ़ना है तो आर्टिकल को पढ़ें लेकि आर्टिकल को पढ़ने से पहले आर्टिकल को पढ़ने से पहले अब आर्टिकल वैलु लिखी होती है जैसे पूजा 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 फिक सर और उसके आगे सर कॉलम में उसकी वैलू पढ़ी रहती है अलग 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 कॉलम में हम पायोट बना बना के सर निकाल तो सकते हैं बट एक बार में एक की कॉलम बनता है इससे कोई सोटकट मैंतर होता है सर सर मैं जूट नहीं बोलूंगा मुझे देखना पड़ेगा आप मुझे डेटाबेज जें तो मैं ट्राइक करूंगा ठीक है मने आप करना चाहते हो कि एक ही कॉलम में एक ही कॉलम मने कि इसमें रो में हमारी एक कॉलम में एक सेल के अंदर कॉमा कॉमा करके लिखा हुआ है करें करें रिए रिस्पेक्ट में जो वैलूuled है उन्सकी कॉस्टै उस्की 1टम्स है उसकाम में ए्टरी मेट्र इलका आंप सिर्क मेंח का निकालना ऑप मिसका सब्सक्टी काला है ना सर समने ही निकालना है सर मुझे उन आइटम्स को आप एक पाइवोट में जाए समने हैं सर जो हाज निख निकल जाता है ऐसा निकालना चाहते ना आप यू क्लेक्शन का करता है कि अपने अंदर में यूनीक वेताद को स्कूर करता है अर्फिक है अगली क्लास में लेकिन पहले आर्टिकल पर लिजिएका सब और कुछ एजामपल बना के निजिए ज़गां झाल्वेट